हम्म तो लेक्चर नंबर फिफ्टीन आज का टॉपिक है preparing checklist subject quantity surveying and costing one. आज के लेक्चर को पढ़ने के बाद जो सीओ अचीव होगा वो है prepare detailed estimate of building course outcome. और इस लेक्चर के बाद learning outcome one prepare checklist for detailed estimate और learning outcome two list the main items of work in sequence of execution. तो Checklist क्या है? What is checklist? आपने कभी देखा होगा एक लिस्ट बनी बना सकते हैं अपन, कोई महत्वपूर्ण काम होते हैं तो फिर उस लिस्ट को बना सकते हैं जो जो उसमें अलग-अलग कार्य हैं। फिर जैसे जैसे वो काम निपटते जाते हैं उसके ऊपर अपन राइट टिक कर सकते हैं, जो काम नहीं निपटे हैं उनको कुछ नहीं लिखना है, तो उससे याद रहता है कि कौन सा काम रह गया है, कौन सा काम हो गया है। उस लिस्ट को बोल सकते हैं Checklist. जैसे कोई शादी ब्याह का आयोजन हो रहा है, उसमें क्या-क्या काम है उसकी लिस्ट बना लेते हैं। तो उससे फ़ायदा क्या होता है, कोई भी काम अपन भूलते नहीं है। तो उसी तरह से Checklist Civil Engineering में एस्टिमेट बनाने में भी अपन बना सकते हैं। सो, क्या लिखा है, it is a schedule which lays out task to be done according to time of day और other factors. So it is a schedule, वो एक शेड्यूल है। शेड्यूल मतलब क्या, पहले काम क्या होगा, उसके बाद कौन सा होगा, उसके बाद कौन सा होगा। तो शेड्यूल मतलब एक के बाद एक के बाद एक कार्य करने वाला, हम्म, एक तरह से समझो time table which lays out task to be done. मतलब उसमें यह लिखा होता है कि कौन कौन से टास्क करने, कौन कौन से कार्य करने हैं according to time of day. या तो वो दिन में किस वक्त करने उस हिसाब से या तो उनको जमा रखा है अपन ने लिस्ट में, और अदर फैक्टर या किसी और फैक्टर से अपन ने उसको एक सीक्वेंस में जमा रखा है। तो डिटेल एस्टिमेट के लिए भी Checklist बनाई जा सकती है। डिटेल एस्टिमेट में अगर हम ईंट की जुड़ाई का काम लिख रहे हैं, कंक्रीट का काम लिख रहे हैं, पुताई का काम काम लिख रहे हैं। लेकिन मान लो जो भी एस्टिमेट बना रहा है, मान लो किसी कारण से वो भूल गया कि प्लास्टर का काम लिखना उसमें डिटेल एस्टिमेट में, तो उसकी गणना उसमें नहीं होगी। लेकिन अगर डिटेल एस्टिमेट बनाना है तो वो एक्यूरेट होना चाहिए, उसकी गणना होनी चाहिए। या मान लो कोई और कार्य उसमें जो होता है वो लिखना भूल गए, जैसे मान लो मिट्टी की खुदाई का कार्य, भाई मिट्टी खोदेंगे तो उसके बाद ही तो नींव डलेगी, और उसको लिखना भूल गए तो उसकी कितना उसमें खर्चा आ रहा है वो भी उसका जोड़ना भूल जाएँगे, तो फिर वो जो डिटेल एस्टिमेट बनेगा वो अधूरा रह जाएगा। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके लिए क्या करते हैं, याद रखने के लिए जैसे जैसे कार्य की प्रगति होती है उसी सीक्वेंस में कार्य की लिस्ट बनाई जाती है ताकि कोई भूले ना। तो आप भी आगे से जब भी एस्टिमेट बनाओगे, डिटेल एस्टिमेट या कोई भी बनाएगा, तो हमेशा उनका sequence of execution of work में ही उसकी लिस्ट बनती है। देखो क्या लिखा है, the list of items in the estimate should contain all the items of work. सबसे पहली लाइन लिखी है कि जो लिस्ट ऑफ आइटम है एस्टिमेट में, उसमें सभी कार्यों की सूची होनी चाहिए, otherwise the estimate would not be correct, वरना एस्टिमेट करेक्ट नहीं बनेगा। सेकंड में क्या लिखा है, preparing checklist by adoption of sequence of execution of work. ये लाइन बहुत महत्वपूर्ण याद रखना। सीक्वेंस ऑफ एग्जीक्यूशन मतलब कार्य एक के बाद एक के बाद एक कौन सा किया जा रहा है, वो सीक्वेंस फॉलो करना है लिखने में भी। अब सीधे लिस्ट देख लो, इसको लिख लेना। तो सबसे पहले क्या कार्य होता है, कोई भी काम शुरू करने से पहले सबसे पहले अर्थवर्क होता है। अर्थवर्क यानी मिट्टी का कार्य। इसमें मिट्टी के कार्य में मिट्टी खोदना भी शामिल है, हो सकता है मिट्टी का भराव करना पड़े, मुर्रम का भराव करना पड़े, हो सकता है जहाँ पर साइट है वहाँ पे भराव या खोदना मिला के ऐसा भी हो सकता है कि ग्राउंड को लेवल करना का काम भी हो। तो ये तीनों ही काम अर्थवर्क के अंदर शामिल हैं, है ना। उसके बाद क्या होगा, फाउंडेशन का कंक्रीट डलता है।
तो ये कंक्रीट से भी काम हो सकता है या लाइम या चूने वाला जो सीमेंट कंक्रीट है उससे भी हो सकता है। कंक्रीट इसमें दोनों तरह के उपयोग हो सकते हैं, सीमेंट वाला या चूने वाला। फिर आ जाता है सोलिंग। जूते के सोल होते हैं, उसी प्रकार से अपन चाहें तो फाउंडेशन के भी सोल बना सकते हैं। कुछ नहीं, एक ईंट की या पत्थरों की एक लेयर बना लेते हैं सबसे नीचे, उसके ऊपर फिर कंक्रीट डालते हैं। पर ये अनिवार्य नहीं है, पर आप तो यही मान के चलो कि अनिवार्य है, ये भूलना नहीं है। डैम प्रूफ कोर्स आ जाता है बाद में, मिट्टी खोद ली, उसके नीचे सोलिंग कर दी, उसके ऊपर फाउंडेशन का कंक्रीट हो गया। अब आप उस लेवल तक आ गए <clears throat> जहाँ पे फर्श डल सकते हैं। वहाँ पे डैम प्रूफ कोर्स, इसको शॉर्ट फॉर्म में डीपीसी बोलते हैं। इसमें क्या करते हैं, वाटर प्रूफ का एक मटेरियल मिला देते हैं मोर्टार में। मोर्टार मतलब मसाला, जो जुड़ाई करते हैं मसाला, प्लास्टर करते हैं मसाला, उसमें एग्रीगेट बारीक वाले रहते हैं, बस खाली बड़े एग्रीगेट नहीं रहते हैं, फाइन एग्रीगेट रहते हैं, यानी सैंड रहती है और सीमेंट रहता है और पानी। कंक्रीट हो गया, पानी, सीमेंट, सैंड, इसके अलावा गिट्टी, जिसे अपन बोलते हैं कोर्स एग्रीगेट। मोर्टार हो गया, केवल सीमेंट और सैंड का मिश्रण और फिर उसमें पानी मिला दिया। तो डैम प्रूफ कोर्स क्या करते हैं, उस मसाले में, उस मोर्टार में वाटर प्रूफिंग मटेरियल मिला देते हैं। थोड़ा सा मिलाने से काम हो जाता है, अलग अलग प्रकार के बाजार में उपलब्ध हैं। और उससे फिर एक लेयर बनाते हैं दीवारों के नीचे, उस लेयर को बोलते हैं डैम प्रूफ कोर्स। ये या तो एक इंच या ढाई सेंटीमीटर मोटी होती है। इससे फ़ायदा ये होता है कि ज़मीन से नमी ज़्यादा ऊपर नहीं चढ़ पाती, उस डैम प्रूफ कोर्स के बाद ऊपर दीवारों में नहीं चढ़ती है। उसके बाद अगला काम शुरू हो जाता है जुड़ाई का। ईंटों को जोड़ जोड़ के जो भी कार्य करना है, बनाना है, दीवारें बनानी है, उसको बोलते हैं मेसोनरी। मेसनरी तो ये स्टोन मेसोनरी भी हो सकता है, ब्रिक मेसोनरी भी हो सकता है, जो भी है वो लिखना है। इसे मेसोनरी के कार्य को अगर सुपर स्ट्रक्चर और सब स्ट्रक्चर में बनाया जा रहा है तो दोनों में अलग अलग कैलकुलेट करके फिर जोड़ते हैं, अलग अलग कैलकुलेट करके लिखते हैं, सब हेड अलग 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 रहता है। फिर आ जाता है आर्क मेसोनरी। ये कैसा है, जहाँ पे आर्क देना है। आर्क क्या होता है पता है ना?
कहीं पे मान लो अपन ने दरवाज़ा दिया, दरवाजे के ऊपर लिंटल नहीं दिया, लेकिन एक गोलाकार हम्म, दरवाजे के ऊपर का हिस्सा गोलाकार बनाया, उसे बोलेंगे आर्क। देखा होगा किसी न किसी घर में आपने। उसके बाद लिंटल बनती है, जहाँ भी दरवाज़ा या खिड़की के लिए जगह छोड़ी है दीवार में, उसके ऊपर लिंटल नाम की एक छोटी सी बीम होती है। उस लिंटल बीम का काम यह रहता है कि खिड़की के या दरवाजे के ऊपर की दीवार का वजन उसको सहन करने का काम रहता है। वो इतनी छोटी लिंटल रहती है बीम कि उसकी चौड़ाई उतनी ही रखते हैं जितनी चौड़ाई दीवार की है, और लंबाई में उसकी लंबाई रहती है जितना ओपनिंग है, जितना दरवाजे की चौड़ाई है या खिड़की की चौड़ाई है, उससे थोड़ा ज़्यादा रखते हैं, जिससे कि वो आसपास की ईंटों पर टिक जाए। तो लिंटेल आरसीसी का बनता है, रेनफोर्स ब्रिक का भी बन सकता है। उसके बाद क्या कार्य होगा, लिंटेल डल जाएगी, उसके ऊपर की दीवार भी बन जाएगी, फिर छत। तो छत डलने का काम आरसीसी या beam column, RCC, RB work. Roof या फ्लोर स्लैब, रूफ यानी छत, फ्लोर यानी फर्श, फर्श वाला स्लैब। फर्श वैसे टाइल्स को बोलते हैं, पर जिस पे आप पाँव रख सकते हो वो फ्लोर है, और जिस पे पंखा टंगता है वो रूफ है। बीम, लिंटेल, कॉलम, फाउंडेशन, इन सभी में आरसीसी का कार्य होता है। नौवां पॉइंट आएगा फ्लोरिंग एंड रूफिंग, मतलब टाइल्स लगने का कार्य फ्लोरिंग, रूफिंग छत में कार्य, ये सेपरेटली ग्राउंड फ्लोर के लिए कैलकुलेट होगा, फिर फर्स्ट फ्लोर के लिए अलग से कैलकुलेट होगा, फिर सेकंड फ्लोर के लिए अलग से, ऐसे अलग-अलग फ्लोर के लिए अलग-अलग कैलकुलेशन करते हैं। उसके बाद प्लास्टरिंग एंड पॉइंटिंग। प्लास्टर का अगर कभी याद ना रहे कितनी मोटाई रखनी है तो आधा इंच ही ध्यान रखना। आधा इंच होता है लगभग साढ़े बारह एम एम, तो इसलिए वो साढ़े बारह एम एम में आप आधा एम एम कोई कैसे करेगा, तो बारह एम एम मान के चलते हैं। आधा एम एम का उसमें उधर नाप के हिसाब करना बड़ा कठिन है।
ठीक है, तो प्लास्टरिंग और पॉइंटिंग। पॉइंटिंग अगर आप लोगों को नहीं पता हो, प्लास्टरिंग में क्या होता है, दीवार बन गई, ईंटें जोड़ दी, तो उसके ऊपर एक पूरे दीवार के बाहर और अंदर 12 एम एम का मसाला लगा के प्लेन कर देते हैं। पॉइंटिंग में क्या करते हैं, ईंटों की जुड़ाई के बाद जो ईंट के बीच के जो गैप रहते हैं जहाँ पे मसाला है, उसके ऊपर केवल उस गैप के ऊपर ही प्लास्टर टाइप करते हैं। मतलब एक पट्टी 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 जो रह जाती हैं जॉइंट की, उनके ऊपर मसाला लगा लगा के उस हिस्से को चिकना कर देते हैं, एकदम प्लेन कर देते हैं। चिकना कहना सही नहीं होगा, प्लेन कर देते हैं। तो पॉइंटिंग हो जाने के बाद जॉइंट सारे सपाट दिखते हैं और जो बीच की ईंट रहती है वो दिखती रहती है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये कभी-कभी बड़ा अच्छा लुक आता है इसका भी। बाहर की दीवार का ऐसा कर सकते हैं, घर के अंदर जन, जनरली अपने प्लास्टर ही होता है। इसके बाद अगला पॉइंट है कॉर्नाइस। इसके आगे देखो क्या लिखा है, this is ornamental portion of work. Ornamental मतलब होता है गहना, जैसे सोने के गहने होते हैं तो उसका क्या काम होता है, केवल दिखने में अच्छा होना, शोभा बढ़ाना। उसी तरह से घर बनते हैं तो उसमें भी ऑर्नामेंटल पोर्शन बनते हैं जिसका घर की स्टेबिलिटी से कोई संबंध नहीं है। कुछ ऐसे ऐसे कुछ ऐसी ऐसी खपच्चियाँ सी लगा देते हैं कुछ लोग, कुछ सजावट के लिए कुछ ला के लगा देते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस से बने बने कुछ चीज़ें आती हैं वो लगा देते हैं। तो कुछ ना कुछ साज सजावट के लिए जो घर में पोर्शन, घर में कुछ पार्ट लगा देते हैं खरीद के, बने बनाए मिलते हैं, बड़े शहरों में चलन ज़्यादा रहता है, तो उसको बोलते हैं ऑर्नामेंटल पोर्शन ऑफ वर्क। आखिरी में आएगा पिलर। पिलर को आखिरी में लेना है, सॉरी आखिरी नहीं, और भी है। डोर्स एंड विंडो, उसके बाद लकड़ी की चौखट है या लोहे की चौखट है उसका खर्चा, उसमें फ्रेम लग रहा है उसका खर्चा, उसमें शटर फिटिंग, उसके बाद wood work. Wood work generally truss वाले में, रूफ ट्रस में हो सकता है। अगर बीम वुड की है तो वहाँ पे जोड़ना है। ये पोस्ट लिखा है, ये किंग पोस्ट ट्रस याद है, उसका पोस्ट है ये। वुडन की रूफ की अगर ट्रस है, चौखट है, तो वहाँ पे ये उपयोग करना है, उसका कैलकुलेशन करना है। फिर आ जाता है आयरन वर्क। अगर बीम स्टील की डाल दी, जैसे पहले होता था कि फर्श पत्थरों के डलते थे, छत भी पत्थर की डल जाती थी तो उसमें बीच बीच में ये स्टील के बीम डाल देते थे I section वाले, फिर उनके बीच में वो टिकी हुई रहती थी पत्थरों की स्लैब। कॉलम या फिटिंग में इन सब में भी आयरन का उपयोग हो सकता है। रेलवे में क्या होता है, रेलवे डिपार्टमेंट में जो पुरानी पटरियाँ रहती हैं, जो पूर्ण रूप से ऐसा लगता है कि अब दोबारा उसको पटरी के लिए उपयोग नहीं कर सकते, इतनी इतनी डैमेज हो गई हैं, लेकिन फिर भी वो रखी रखी ख़राब नहीं हुई है, उसमें काफ़ी मजबूती रहती है। तो क्या करते हैं वहाँ पे, उसका उपयोग ऐसे करते हैं कि घरों, वहाँ रेलवे के ही जो क्वार्टर बनते हैं घर, उसमें कॉलम के बीच में उन पटरियों के टुकड़े डाल देते हैं। वो टुकड़े मतलब छोटे छोटे टुकड़े नहीं, जितना लंबा कॉलम है उतना लंबा पटरी को काट के उसमें लगा देते हैं, तो वो रेनफोर्समेंट की तरह भी काम कर देता है, उसमें मजबूती देता है। तो वहाँ पे भी आयरन वर्क का फिर एस्टिमेट में आएगा खर्चे में जोड़ने में। बाद में वाइट वॉशिंग या कलर वॉशिंग, पुताई की बात हो रही है, या डिस्टेम्परिंग। इसके लिए कितना एरिया निकाल, कितना एरिया में ये पुताई होगी, ये अगर निकालना है हिसाब में, तो जो प्लास्टर का एरिया निकला था वही पुताई का एरिया होगा। बाद में आ जाएगा पेंटिंग या वार्निशिंग। लकड़ी की चौखटें या अगर लोहे का भी दरवाज़ा लगाया है तो उनके ऊपर बढ़िया पेंट कर देते हैं, ऑयल पेंट कर देते हैं, चौखट को पेंट कर देते हैं, ये सब चीज़ें। तो बहुत सिंपल है ये सब बातें, आपको ये चीज़ें याद रखनी है इसी सीक्वेंस में। Checklist क्यों बनाई जाती है, आज क्या पढ़ा समरी में देखो। Checklist is prepared to remember all the item of work. Checklist इसलिए बनाई जाती है ताकि सारे आइटम ऑफ वर्क याद रहें, कंस्ट्रक्शन के कार्य के सारे आइटम याद रहें। सेकंड पॉइंट क्या लिखा है, list of items are prepared on the basis of their sequence of execution. ये जो लिस्ट बनाई जाती है इसमें आइटम उस हिसाब से रखे जाते हैं कि वो जब कार्य होगा तो वो कार्य जिस जिस सीक्वेंस में होगा उस सीक्वेंस में इनकी लिस्ट बनाई जाती है। तो लिस्ट क्या है, शॉर्ट में देख लो। सबसे पहले मिट्टी का कार्य, अर्थवर्क, उसके बाद फाउंडेशन में कंक्रीट डलेगा, फिर सोलिंग, फिर डीपीसी मेसोन, फिर डीपीसी, फिर मेसोनरी, फिर आर्क मेसोनरी, फिर लिंटेल, फिर आरसीसी का वर्क या आरबी का वर्क, फिर बाद में ये सब आ रहा है, door window, wood work, iron work, white washing और पेंटिंग, ये याद रखना है आपको। तो ये हो गए सत्रह आइटम। असाइनमेंट करो, बढ़िया लगेगा। यही सब लिस्ट जो अपन ने देखी इन सबको लिखो और इनके बारे में छोटा-छोटा एक्सप्लेनेशन लिखो, एक ऐसा। अगले लेक्चर में मेजरमेंट शीट क्या होती है, एब्स्ट्रैक्ट शीट क्या होती है और फेस शीट क्या होती है ये बताएंगे। इसके लिए बढ़िया किताब पढ़ो, जो भी डाउट है बड़े अच्छे से समझ में आ जाएंगे। चलो ठीक है, thank you.